हेलो वीवर्स, आरके लोग फाउंडेशन में एक बार आपका फिर से स्वागत है मैं एड़ोकेट भी नहीं एरो दिया आज आपके लिए एक नई वीडियो के साथ फिर से आजी रहूं आज की हमारी वीडियो होगी हिंदू मैरीज एक्ट 1955 के जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है उन पर ये सेक्शन आपको जुडिशल सर्विशेज के साथ साथ प्रेक्टिस में भी बहुत मदद करेंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक शेर और कमेंट करके बताए इसी के साथ मेरे यूटूब चैनल आर के लोग फाउंडेशन को सब्सक्राइब भी करें तो फ्रेंट्स चलिए अब हम सुरू करते हैं हिंदू मैरीज एक्ट 1955 के जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है वो देखते हैं तो इसमें पहले तो यह देखेंगे कि इसमें कितने चैप्टर हैं हिंदू मैरीज एक्ट 1955 में टोटल 6 चैप्टर हैं और टोटल सेक्शन वो हैं थर्टी वन हर जूडिशल सर्विस एक्जामिनेशन में लगबग हिंदू मैरीज एक्ट 1955 से दो या तीन क्यूशन आते हैं यह बात हो रही है दोस्तों पिट्टी एक्जाम की तो अब हम देखेंगे कि इसके इंपोर्टेंट सेक्शन कौन कौन से हैं तो फ्रेंड्स चली शुरू करते हैं चैप्टर वन से इस चैप्टर वन का नाम है पिरिमनरी चैप्टर तो इसके इंपोर्टेंट सेक्शन देखे तो सेक्शन वन यह इतना इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी कई बार जूडिशल सर्विस एक्जामिनेशन में इस से क्यूस्ट्स फूच लिये जाते हैं सेक्शन टू वेरी वेरी इंपोर्टेंट अब आता है सेक्शन नमबर तीन यह डेफिनेशन क्लोज है तो यह भी सेक्शन दो के साथ साथ वेरी वेरी इंपोर्टेंट है अब नेक्ट सेक्शन आता है सेक्शन पाँच सेक्शन चार इतना important नहीं है for judicial purpose section 5 में condition दी गई हिंदू marriage के लिए कि हिंदू couples की साधी कैसे होगी अब आता है next section 7 section 7 में जो सब्थ पदी है वही important है कि section 7 में ये बताया गया है कि हिंदू marriage act में जब कोई भी couple साधी करता है तो सब्थ पद की जो रस्म होती है यानि साथ फेरों की उसको fulfill करना जरूरी होता है इसमें यही important है कि कई बार पूच लिया जाता है कि हिंदू marriage act के section 7 में कौन सी condition दी गई है अब आता है section 8 registration के बारे में कहता है जो इतना important नहीं है section 9 बहुत important section है क्योंकि यह बात करता है restitution of conjugal right तो हम इसको अलग से mark कर लेते है कि यह सभी section में सबसे ज़्यादा काम आने वाला और साथ में exam में सबसे ज़्यादा पुछा जाने वाला section है section 9 के बाद में आता है important section 10 यह भी important section है अब section 11 वोईड मेरीज अकोरडिंग टू हिंदू मैरीज एक 1955 विच मैरीज इस वोईड और section 12 वोईडेबल मैरीज कि कौन सी साथी सुनने साथी है और कौन सी साथी सुनने करने साथी है इसमें conditions दी गई है तो यह important section है section 13 divorce तो यह भी important section है हमारे लिए और इसी के साथ साथ आप लोगों को यह देख लेना होगा कि divorce में ladies और gents के लिए grounds कितने कितने है यह एक important question बनता है section 13 में कि ladies के लिए कितने grounds है और gents के लिए कितने grounds है यह आपको मैं ब्रीफ में जब हिंदू marriage act की जो वीडियो होंगी उसमें confirm करूंगा अभी हम important section पर चर्चा कर रहे हैं अब आता है section 13 b divorce by mutual consent कि जब दोनों पक्स की रजामंदी से कोई भी divorce होता है तो वो divorce by mutual consent कहलाता है तो यह भी important section है अब इसके बाद में section 15 section 15 क्या कहता है divorce person when may marry again यानि कि कोई divorce person है और जिसकी appeal pending है तो क्या वो साधी कर सकता है दूसरी तो उसके बारे में बताता है तो कई बार इस section से भी question पूछ लिये जाते हैं तो यह भी important section है और section 16 यह भी important section है legitimacy of children of void and voidable marriage यानि कि जो void marriage और voidable marriage से जो भी संतान उत्पन होती है यानि कि उनकी legitimacy पर question कई पर पूछ लिये जाते हैं तो यह एक कमार लिए important section है section 16 अब साथ में section 17 section 17 क्या कहता है punishment of buying gaming यानि कि द्वीव यहा के लिए dund इसके साथ में IPC के section section चलते हैं 494 और 495 यह भी IPC के purpose से important section section 17 एक joint section के रूप में काम करते हैं section 17 के बाद माता इसके साथ में इसके से रिलेटेड यानि कि हिंदू मैरीज एक्ट के according जो भी petition होगी वो डिस्टिक जज की कोड में प्रजेंट की जाएगी उसके अलावा कहीं प्रजेंट नहीं की जाई कई बार क्या होता है कि हाई कोड अपनी कंसेंट से जो एडीज होते हैं additional district judge वो district judge के भार को कम करने के लिए उनको एडीज कोड को power देते हैं तो हम वहाँ भी प्रजेंट कर सकते हैं कई बार यह question भी पूछा गया है judicial service examination में क्या ADJ court हिंदु marriage act से related कोई भी petition admit कर सकता है तो इसका answer होगा yes अब चलते है next section की और अब इसमें next section आता है 21C documentary evidence तो यह important section है अब इसी के साथ section 22 section 22 क्या कहता है proceedings to be in camera and may not be printed और published यानि कि जो camera proceedings होती है camera proceedings का मतलब होता है कि अगर इसका word का meaning देखे तो camera proceeding बहुत से student यह समझते हैं कि जो भी petition पर कारवाई होती है camera proceeding होती है उसमें camera के सामने proceeding होती है इसका मतलब यह नहीं होता है इसका मतलब यह होता है कि court में दोनों party के advocate होंगे और जो court के क्रमचारी है वह होंगे और दोनों party होंगे उनके अलावा कोई भी नहीं होगा तो इसे camera proceeding कहते हैं ना कि camera के सामने proceeding अब next section देखे तो section 24 24 भी एक बहुत important section है for judicial services इसके बाद में section 25 25 में क्या कहा गया है permanent alimony and maintenance यानि कि कोई भी case decide हो जाता है उसे maintenance award हो जाता है तो कई बार यह होता है कि permanent alimony या maintenance देने का provision होता है कई party चाहती है कि हम इस case को यहीं पर खतम करें और एक साथ जो भी इसका maintenance बनता है वह देकर case को रफा रफा करें तो section 25 यह permanent alimony के बारे में कहता है तो जी अगर इसमें पूछा जाएगा तो यहीं पूछा जाएगा कि permanent alimony के बारे में कौन सा section कहता है section आपको option में दे जी जैंगे 24 23 25 27 तो आपको 25 पर click करना है अब आता है section 26 section 26 बात करता है custody of children simple सी बात देखे तो जो तो बच्चे 5 साल के होंगे तब तक custody का right अमेशा मा को रहता है और 5 साल के बाद में court decide करेगा कि custody किसके पास रहेगी कौन उसका लालल पालन या कौन उसका परवरिस अच्छे से कर सकता है तो section 26 में यह कहा गया है but court will decide who will take custody of children's और इसके बाद में section 28 important section appeals from degree and orders और अगर important section देखें इसके बाद में section 28a यह section Hindu marriage act important section में आते हैं लेकिन अगर आप अब कहें कि इन sections में भी सबसे important section कौन कौन से हैं तो वो section आप note कर लिजे section number 2 section 3, section 5, section 9, section 10 और 11 to 13 and 13b अब इसके बाद में जो भी सबसे important section कौन सा होगा अगला section 17, section 19 और section 24 अगर आप अब भी कहते हैं कि इन में से important section कौन से हैं तो इन से भी सबसे ज्यादा important section होंगे section number 3, section number 5 और section number 9, 10 और 12 और 13 and 13b ये सबसे important section होंगे अगर आपको फिर भी कुछ बाते सोंज में नहीं आती हैं तो आप मुझे डारेक्ट call कर सकते हैं मेरे नंबर है 9079-363935 मैंने एक वीडियो बनाए थी HPSC ADA यानि हरियाना पब्लिक सर्विस कमिशन एडिशनल डिस्टिक अटॉरनी की उस मेरी एक 45 मिनट की वीडियो में 80% क्यूस्टन कवर हुए थे तो उसमें मैंने Hindu marriage act और Muslim marriage act छोड़ दिया था अगर सायद मैं वो वीडियो उस वीडियो में Hindu marriage act और Muslim marriage act को सामिल कर लेता तो मुझे लगता है कि मेरे important section का criteria 90 plus cross कर जाता तो friends अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो please मेरे चैनल को subscribe करें और like share और comment करके मुझे बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी thank you